हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, एक कहावत है ना कि भगवान के यहाँ पर देर है पर अंधेर नहीं है। दोस्तों, इसी तर्ज पर अभी एक क्या है, अभी एक खबर आई है, कल परसों ये अपना खबर आई है कि जो ITBP के एक commandant साहब हैं, जिनका नाम है राजेश कुमार तोमर। तो राजेश कुमार तोमर जी को जो ITBP है, ITBP के जो कोर्ट है, उन्होंने उनको बर्खास्त कर दिया है एक दिसंबर से। वो क्या है, पिछले एक साल से इनके ऊपर एक केस चल रहा था, तो काफ़ी पाया गया कि ये पिछले तीस साल से ITBP में सेवाएँ दे रहे थे। और दोस्तों बता दूँ कि जो आर्मी के अंदर एक कर्नल रैंक होता है, कर्नल रैंक के बराबर ही यानी कि जो ये अपना ITBP में commandant होता है, उसके commandant रैंक होते हैं, तो उन्हीं पर ये तैनात थे। और करीबन ये पिछले तीस साल से ITBP में यानी कि उन्नीस सौ बानवे से ये ITBP में शामिल हुए थे। और पिछले साल अपना ये अगस्त से कार्रवाई चल रही थी इनके ऊपर, और अभी एक दिसंबर को जाकर के इन्होंने ITBP की जो अदालत है उन्होंने उनको बर्खास्त कर दिया है। और साथ में इनका जितने भी इनका जो संपत्ति थी, जो जितने भी भत्ते वगैरह दिए गए थे, सारा कुछ उनका जब्त कर लिया गया है। दोस्तों इसमें बता दूँ, commandant राजेश कुमार तोमर के खिलाफ ITBP बल अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत जनरल फोर्स कोर्ट, दोस्तों इसको फौज की जो कोर्ट होती है जनरल फोर्स कोर्ट बोलते हैं इसको, जीपीएफ में मुकदमा चलाए जाने के बाद कड़ी और दुर्लभ कार्रवाई की गई। तोमर से बुधवार के इस आदेश पर प्रतिक्रिया नहीं मिल सकी। तो उसके बाद इसलिए बोलता हूँ दोस्तों, कभी भी जो आजकल अफसर वगैरह क्या है, किसी भी बल में बहुत मनमानी करते हैं, अपनी मनमानी करते हैं, बहुत एक घूसखोर बन चुके हैं और मतलब अपनी मनमानी इतनी करने लग जाते हैं कि ये भूल जाते हैं कि अगर कोई नीचे वाला नहीं देख रहा तो कम से कम ईश्वर तो मुझे देख रहा है। तो ITBP के प्रवक्ता के घटनाक्रम की पुष्टि की और कहा कि बल में मामले में उचित कार्रवाई की प्रथा भ्रष्टाचार को कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो सेना में कर्नल के बराबर हैसियत रखने वाले commandant तोमर साहब उन्नीस सौ बानवे में ITBP में शामिल हुए थे और आखिरी बार ये जम्मू कश्मीर में उन्होंने सेवाएँ दी थी, सेक्टर मुख्यालय में ये तैनात थे। साल उन्नीस सौ बासठ से लेकर के ITBP उन्होंने लगभग तीस साल तक सेवाएँ दी। उसके नवंबर 2020 से साल 10 अगस्त तक इन पर जीपीएफ में मुकदमा चलाया गया था। दोस्तों उसमें आदेश में कहा गया है कि तोमर को सेवा से बर्खास्त किया जा रहा है और 1 दिसंबर 2021 से ITBP बल से हटा दिया गया है, जिसके कारण उनके वेतन और भत्ते तथा अन्य सार्वजनिक धन का सभी बकाया जब्त कर लिया गया है। तो दोस्तों ये ये खबर थी आपको जो मैंने देनी थी कि आजकल मैं देख रहा हूँ हर जगह वो आर्मी में हो चाहे कोई जितने कैफ हैं, ये पुलिस बल हैं, जितने उनमें भी काफ़ी भ्रष्टाचार हो रहा है। ये अफसर क्या है आजकल ज़बरदस्ती बच्चे जो हमारे नए नए बच्चे जाते हैं उनको हेल्पर लगा लेते हैं, काफ़ी इनकी शिकायतें मिलती हैं। घरों में उनसे अपने ये झूठे बर्तन धुलवाते हैं, उनसे अपने बूट पॉलिश करवाते हैं, अपने मैम साहब की चड्डियाँ तक ये धुलवाते हैं, जबकि रिवाज कब से हट जाना चाहिए। और भी बहुत कुरीतियाँ थी, रिवाज थी, वो साथ हट चुके हैं। लेकिन जो ये सेवा सेवादारी है ये बिल्कुल आर्मी हो चाहे मैं कह रहा हूँ कोई भी विभाग है, भले वो पुलिस बल हो चाहे ITBP हो या एसएसबी हो, सीआरपीएफ हो, हर जगह ये अफसर अपनी मनमानी करते हैं। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना देर है अंधेर नहीं है, इनको कम से कम भगवान सजा पक्का देता है। जैसे कि अभी आपके ये commandant ITBP के फंस चुके हैं और उनको सेवा से बर्खास्त कर दिया है एक दिसंबर 2021 को। तो दोस्तों इसलिए बोल रहा हूँ अपने हमेशा ईमानदार रहे हैं, बताओ, तीस साल सेवा देने के बाद तीस अपनी कितनी बदनामी के साथ ये मतलब एक ITBP से इनको बाहर किया गया है। तो दोस्तों, इज्जत बनाने में बहुत ढेर सारी टाइम लग जाता है, लेकिन इज्जत खराब होने में एक सेकंड भी नहीं लगता है। इसलिए आपसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा, जो भी वीडियो देख रहे हैं हमेशा ईमानदार रहे हैं अपने संस्था के प्रति, अपने प्रति और अपने देश के प्रति। तो दोस्तों, ये तो न्यूज़ आपको उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी, अपने दोस्तों में शेयर करें और मिलते हैं किसी नए वीडियो में नेक्स्ट नई जानकारी के साथ। जय हिंद साथियों।